कि सदन देश का है और देश के सामने देशवासियों के लिए जो सबसे अहम मुद्दे हैं उसको लेकर सदन के अंदर विचार विमर्श हो, चर्चा हो और CONGRESS पार्टी पूरी तरीके से इन अहम मुद्दों पर चर्चा, विचार विमर्श और अपनी सुझाव देने के लिए हम तैयार हैं। अब बात रह गई सरकार की, क्या वो बताएंगे कि किन मुद्दों पर विचार होगा, क्या वो अपना एजेंडा बताएंगे
next9news में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अबरारुल हक रहमानी। इस वक्त देश में one nation one election को लेकर सरकार ने पूरे ढंग से इस बात की घोषणा कर दी है कि विशेष सत्र बुलाया जाएगा 18 से 22 सितंबर तक। लेकिन इस विशेष सत्र को लेकर सभी की नज़रें उन बड़े विपक्षी दलों पर टिकी है कि वो क्या इस जो विशेष सत्र में हिस्सा लेंगे और क्या वो इस, अ, जो है इसमें कहीं ना कहीं चर्चा करने को तैयार होंगे। हालांकि CONGRESS पार्टी के मीडिया प्रभारी जयराम रमेश ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इस पर पूरी तरीके से अपने पक्ष को स्पष्ट कर दिया है और ये कहा है कि CONGRESS पार्टी इसमें हिस्सा भी लेगी और इसमें ये मांग भी करेगी कि जनता के मुद्दों पर विचार विमर्श किए जाने चाहिए, उस पर चर्चा होनी चाहिए। देखिए इस खास रिपोर्ट में।
रही है, उस पर हमने चर्चा की। अडानी जी की जो खबर हाल ही में गार्डियन और फाइनेंशियल टाइम्स में छपी, जहां पर संवेदनशील बातें का जिक्र किया, जिसको लेकर rahul gandhi जी ने भी एक प्रेस वार्तालाप की। अडानी जी के संदर्भ में एक जांच होनी चाहिए, उसको लेकर हमने बात रखी। और हमारे देश में, वो चाहे नूह हो या अलग-अलग देश के अलग-अलग प्रांतों में, जो समाज में जो एक अस्थिरता है, जिसका कारण सिर्फ और सिर्फ भाजपा का विभाजनकारी राजनीति है, इसको लेकर हमने अपनी बात रखी। ये अहम मुद्दे हैं देश के सामने। लेकिन आज ताज्जुब की बात यह है कि 18 तारीख से संसद का एक विशेष सत्र का घोषणा हुआ है और खुद भाजपा ये स्पष्ट नहीं कर पा रही कि अहम मुद्दे, अहम मसले क्या हैं, एजेंडा क्या है।
आज सदन देश का है, सरकार की एक जवाबदेही बनती है देश के प्रति, सरकार को पारदर्शी होना चाहिए देश के प्रति, तो ना ये सरकार पारदर्शी है ना ये सरकार जिम्मेवार है। आज देश अंधेरे में है। जो कुछ भी सुनने में आ रहा है मीडिया के द्वारा सुनने में आ रहा है, लेकिन देश को अंधकार में रखा है वर्तमान के भाजपा सरकार ने। तो आज तो हमने अपने CONGRESS पार्लियामेंट्री पार्टी के अंदर इन विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की। आपको पता है कि शाम को मल्लिकार्जुन खड़गे साहब ने अपने निवास पर इंडिया अलायंस के फ्लोर लीडर्स राज्यसभा और लोकसभा के नेताओं को, नेता को बुलाया है, आमंत्रित किया हुआ है और वहां पर भी हम सभी के साथ विचार विमर्श करेंगे। हमारा ये सिद्धांत है कि सदन देश का है और देश के सामने देशवासियों के लिए जो सबसे अहम मुद्दे हैं उसको लेकर सदन के अंदर विचार विमर्श हो, चर्चा हो और CONGRESS पार्टी पूरी तरीके से इन अहम मुद्दों पर चर्चा, विचार विमर्श और अपनी सुझाव देने के लिए हम तैयार हैं। अब बात रह गई सरकार की, क्या वो बताएंगे कि किन मुद्दों पर विचार होगा, क्या वो अपना एजेंडा बताएंगे, कब बताएंगे? तो ये बातें आज हमने कुछ अपने पार्टी के अंदर इस पर हमने विचार किया और शाम को आदरणीय खड़गे साहब जी के निवास पर इस पे और गहराई से अपने साथी इंडिया अलायंस के दलों के साथ विचार करेंगे। धन्यवाद।
गौरव, मैं एक दो और बात जोड़ना चाहता हूं। जब कभी विशेष सत्र बुलाया जाता है, पहले से विषय की जानकारी सभी पार्टियों को मिलती है। पार्टियों के साथ बातचीत होती है, अलग-अलग नेताओं के साथ बातचीत होती है। एक मोटे तौर से एजेंडा तय किया जाता है और विशेष सत्र बुलाया जाता है। ये पहली बार हमें देखने को मिल रहा है कि अचानक जब इंडिया पार्टियों की बैठक हो रही है मुंबई में, उस बैठक से ध्यान हटाने के लिए प्रधानमंत्री और प्रधानमंत्री के वरिष्ठ सहयोगी घोषणा करते हैं कि पाँच दिन का विशेष सत्र होगा। क्या विषय इस सत्र में लिए जाएंगे उसकी जानकारी हमारे पास नहीं है और जो पार्लियामेंट्री बुलेटिन में छपा है वो भी देखने वाली बात है। पार्लियामेंट्री बुलेटिन में छपा है 18 तारीख गवर्नमेंट बिजनेस, 19 तारीख गवर्नमेंट बिजनेस, 20 तारीख गवर्नमेंट बिजनेस, 21 तारीख गवर्नमेंट बिजनेस, 22 तारीख गवर्नमेंट बिजनेस। ये क्या एक तरफा तोप चलाया जा रहा है? हमें कोई जानकारी नहीं, कोई विचार विमर्श नहीं, कोई बातचीत नहीं, कोई वार्तालाप नहीं। आज CONGRESS पार्टी ने तय किया है और हम उम्मीद करते हैं कि 8 बजे की मीटिंग के बाद इंडिया पार्टी भी एकजुट होकर कहेंगे कि हम इस विशेष सत्र में भाग लेना चाहते हैं, हमारा रचनात्मक सहयोग हमेशा के लिए है, पर हम चाहते हैं कि जो जनता के मुद्दे हैं, आर्थिक मुद्दे, राजनीतिक मुद्दे, सामाजिक मुद्दे, उस पर भी चर्चा के लिए हमें एक मौका ढूंढ निकालना चाहिए। किस रूल के तहत उस पर बातचीत हो सकती है? अलग-अलग रूल है, अलग-अलग नियम है लोकसभा में, राज्यसभा में, उस पर हम बातचीत कर सकते हैं। पर यह नामुमकिन है कि 5 दिन के लिए सिर्फ गवर्नमेंट बिजनेस हो। तो हमारा, हमारी मौजूदगी किसके लिए है? सिर्फ देखने के लिए और प्रधानमंत्री की वाहवाह करने के लिए, उनके गुणगान सुनने के लिए। हम चाहते हैं सामाजिक मुद्दों पर, आर्थिक मुद्दों पर, कूटनीति से लेकर जो मुद्दे हैं और जो राजनीतिक मुद्दे हैं, इस पर चर्चा हुई है। आज लंबी चर्चा हुई है CONGRESS पार्टी के नेताओं के बीच में। अभी हम इंडिया पार्टी के नेताओं से मिलेंगे, पर एक आम सहमति है कि जो मुद्दे हैं, आर्थिक मुद्दे हैं, राजनीतिक मुद्दे हैं, विदेश नीति से लेकर मुद्दे हैं, हमारे सीमाओं पर क्यों चुनौतियां हैं उसे लेकर मुद्दे हैं, इन पर भी चर्चा होनी चाहिए। 5 दिन का सत्र है, 11 से 6 बजे तक चलेगा।
सिर्फ मोदी चालीसा के लिए नहीं हम बैठने वाले हैं। सार्वजनिक तौर से जो मुद्दे हम ज़रूर सरकार से बात करेंगे कि हमारी ये मांग है। अगले एक दो दिन में जो हमारी, हमारा जो विषय है, ऐसा तो इसमें कोई राज नहीं है, हर सत्र में हम उठाते रहते हैं और हमें मौका नहीं मिलता है, पर हम उम्मीद करते हैं कि इस विशेष सत्र में विपक्ष को भी साथ ले चलेंगे और स-, सरकार और इस मनसा से कि उनको हमारे जो मुद्दे हैं, गवर्नमेंट बिजनेस तो है ही है और उसकी जानकारी हमें पहले से ही उपलब्ध हो तो बेहतर होगा। नहीं तो जो 5 तारीख अगस्त 2019 में हुआ था कि 11:30 बजे को एक मसौदा, ये बिल विधेयक पेश किया जाता है और कहा जाता है इसको आज ही पास करना है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो आज की बैठक के बाद सभी पार्टी 5, 6, 7 मुद्दे चुनेंगे, आर्थिक मुद्दे।
तो आपने सुना दर्शकों, दरअसल CONGRESS पार्टी को लेकर के इस तरीके से आशंकाएं जताई जा रही थी क्योंकि कई बार, अ, जो है मुद्दों को लेकर के, अ, जो है CONGRESS पार्टी ने बहिष्कार किया था और यही वजह है कि इस बार फिर से एक बार ये सोचा जा रहा था कि क्या जो विशेष सत्र बुलाया जा रहा है one nation one election को लेकर, इसमें भी CONGRESS पार्टी क्या बहिष्कार का रास्ता अपनाएगी। और अब देखिए कि इस पर इतने ज़्यादा निगाहें इसलिए भी टिकी थी क्योंकि इंडिया गठबंधन अब एक हो चुका है और लगभग हिंदी बेल्ट की वो तमाम बड़ी पार्टियां जो हैं इस वक्त इंडिया गठबंधन का हिस्सा बन चुकी है, लेकिन फिलहाल इसको खारिज कर दिया गया और ये कहा गया कि CONGRESS पार्टी विशेष सत्र का हिस्सा बनेगी। इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। जुड़े रहिए बड़ी खबरों के लिए NEXT9NEWS के साथ।